हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी। आज के इस वीडियो में हम सरलता से यह जान लेंगे कि happy marriage anniversary meaning in Hindi क्या होता है। देखिए, हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी अंग्रेजी भाषा के इन तीन शब्दों को जोड़कर बनाया गया एक वाक्य है, लघु वाक्य है। हैप्पी जिसका अर्थ होता है हर्षित अथवा प्रसन्न, मैरिज जिसका अर्थ होता है ब्याह, विवाह, शादी, एनिवर्सरी जिसका अर्थ होता है सालगिरह अथवा वर्षगांठ। इन बातों को ध्यान में रखकर हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी का हिंदी में अर्थ होता है हर्षित विवाह वर्षगांठ। अपने आप में यह वाक्य पूर्ण प्रतीत नहीं होता, परंतु अंग्रेजी में इस वाक्य का उपयोग अपने किसी प्रिय परिचित को उनके विवाह की वर्षगांठ पर शुभकामना देने के लिए उपयोग में लाया जाता है। उदाहरण के लिए मान लीजिए आपके किसी प्रिय परिचित के विवाह की वर्षगांठ आ रही है एवं आप उन्हें अंग्रेजी भाषा में शुभकामनाएं देना चाहते हैं, तब आप उन्हें हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी यह वाक्य कह सकते हैं। स्पोकन इंग्लिश से संबंधित किसी भी विषय पर यदि आपके मन में कोई भी जिज्ञासा है अथवा प्रश्न है या मेरे लिए कोई सुझाव है तो कमेंट सेक्शन में मैं आपका स्वागत करता हूं। मुझसे अवश्य जुड़िए। अब मैं आपसे एक आग्रह करना चाहता हूं। इस चैनल का एक ही उद्देश्य है कि सरलतम हिंदी भाषा में आपको अंग्रेजी के शब्दों एवं वाक्यों से परिचित कराना। यदि इन वीडियोस को देखकर आपको थोड़ा भी लाभ हुआ है तो मैं आपसे आग्रह करता हूं कि आप वीडियोस को लाइक करिए एवं शेयर करिए। Ab Hindi mein spoken English चैनल को सब्सक्राइब करिए एवं ऐसे ही वीडियो प्रतिदिन देखकर अपनी स्पोकन इंग्लिश की जानकारी को पुख्ता करने के लिए नोटिफिकेशन वाली बेल आइकॉन को अवश्य ही प्रेस कर दीजिए।